नमस्कार, राधे राधे बहनों, कैसी हैं आप? जैसे हम भोजन करने जा रहे हैं घर पे और अचानक मेहमान आ जाते हैं तो हमको लगता है कि मेहमान के आगे तो मेरे खाने की क्वांटिटी अधिक होनी चाहिए। जैसे हम दो तरह की सब्ज़ी बनाए हुए हैं तो दाल चावल सब्ज़ी तो मुझे एक क्वांटिटी बढ़ानी है तो उसके लिए तुरंत कैसे बनाते हैं आपको आज Baigan का Bhaja बनाते हैं जो दो मिनट में बन के तैयार हो जाता है और गरम-गरम सर्व करते हैं। इसको दो तरह से बनाना हम आपको बताते हैं। इसके लिए थोड़े मोटे साइज़ के बड़े Baigan हमने लिया है। इसको अच्छे से काट के और धो लिए हैं पानी में। धो के मैंने दो बाउल लिए हैं। एक बाउल में हल्दी और नमक, एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक लिया है। दूसरे बाउल में एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक और एक चम्मच बेसन और पोस्ता दाना लिया है। आप दो में से किसी एक का चुनाव भी कर सकती हैं, जो आपको जो आपको आसान लगे वो बाउल आप तैयार कर लीजिए। अब इसमें पानी डाल लेंगे। पानी डाल के पेस्ट अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों बाउल रेडी कर लिए। Baigan हमने मोटे साइज़ में काटे हैं, मोटे साइज़ में रहेंगे। और अब कढ़ाई लेंगे, ऑयल डालेंगे। ऑयल बहुत कम डालेंगे, ऑयल की मात्रा ज़्यादा नहीं रहेगी इसमें। आधे Baigan तेल में और आधे Baigan खुले होने चाहिए। सारे Baigan डाल के ये देखिए पलट दिया है। धीमी आंच में ब्राउन होने तक पका लेंगे। और ये जो मोटा साइज़ है देखिए इसको हल्का सा हम प्रेशर देते हैं, चाप, ये देखिए बबल्स निकल रहे हैं। तो जो Baigan में पानी का मॉइस्चराइज़र रहता है वो ख़त्म हो जाता है और बहुत स्वादिष्ट अच्छे से भाजे बनके तैयार हो जाते हैं। अभी मैं मेरे भाजे पूरे बनके तैयार हो गए हैं। देखिए अब इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे और आप इनको गरम-गरम सर्व करिए और ये बड़े स्वादिष्ट होते हैं। ये Baigan जब हम बनाते हैं हमारे बच्चे बहुत पसंद करते हैं। तो जो सब्जी या रेसिपी बच्चे पसंद करते हैं तो सोचिए कि वो बहुत अच्छी बनी है। अब जो दूसरा बाउल है मेरा हल्दी नमक वाले, वो भी इसी तरह तैयार कर लेंगे और अच्छे से भून लेंगे। जब तक ये हमारे Baigan तैयार हो रहे हैं, आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए कि कैसे लगे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब ये देखिए Baigan दोनों तरह की क्वांटिटी बनके तैयार हो गई है। राधे राधे।